हेलो दोस्तों, the Knowledge Hub पे आपका स्वागत है और मैं आपके सामने लेकर आया हूँ Bihar special part two video. ये आपके BPSC या बिहार ट्रिपल एससी या फिर आपके आ, Bihar SI के एग्ज़ाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Bihar Special Part-2। अब देखिए, कुछ चीज़ें आपको बहुत कॉमन सी ध्यान रखनी है, जैसे करंट चीफ मिनिस्टर हैं नीतीश कुमार। इस साल बिहार में इलेक्शन भी होने वाला है अक्टूबर और नवंबर के महीने में, तो उसके बाद हो सकता है बद, बदलाव आए, लेकिन फ़िलहाल यहाँ के मुख्यमंत्री हैं नीतीश कुमार और यहाँ के जो राज्यपाल हैं वो हैं फागू चौहान। तो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और राज्यपाल फागू चौहान। इसके बाद जो कुल लोकसभा की कॉन्स्टिट्यूएंसी है बिहार में वो है चालीस। कुल लोकसभा चालीस है और कुल राज्यसभा के सदस्य जो बिहार से जाते हैं वो सिक्सटीन हैं। इसके बाद बिहार में विधानसभा कॉन्स्टिट्यूएंसी जो है वो टू फोर्टी थ्री है और विधान परिषद के कुल सदस्यों की संख्या सेवेंटी फाइव है। इसके बाद देखिए जो बिहार में कुल जिला है वो है थर्टी एट। इसके बाद पुलिस जिला, पुलिस जिला मीन्स ये होता है कि पुलिस के ऑपरेटिंग के लिए, लॉ एंड ऑर्डर के लिए कुछ बदलाव किए जाते हैं एरिया में। तो टोटल पुलिस डिस्ट्रिक्ट्स जो हैं बिहार में वो है फोर्टी थ्री। जो कुल सब डिवीज़न है, उप विभाग है या आप कह सकते हैं उप जिला है या उसको अनुमंडल कहा जाता है, तो वो आपका हो जाता है एक सौ एक, पूरे बिहार में एक सौ एक है। और जो कुल ब्लॉक, ब्लॉक का मतलब कम्युनिटी डेवलपमेंट ब्लॉक है, सामुदायिक विकास ब्लॉक जिसको कहा जाता है, तो कुल बिहार में है फाइव थर्टी फोर। इसके बाद कुल पंचायतों की संख्या बिहार में है आठ हज़ार चार सौ छः और विलेज, एक पंचायत में एक, एक से अधिक विलेज हो सकते हैं, तो कुल विलेजेस जो है वो है फोर फाइव वन जीरो थ्री। इसके बाद कुल नगर निगमों की संख्या बिहार में है बारह और कुल नगर परिषद हैं बिहार में फोर्टी नाइन। टोटल जो नगर पंचायत है बिहार में वो है एटी और कुल मंडल या डिवीजन की अगर हम बात करें तो नाइन। बहुत बार BPSC में ऐसे क्वेश्चंस भी आए हैं कि एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीजन जो बिहार का प्रशासनिक प्रभाग है या प्रशासनिक मंडल है वो कौन से मंडल में कौन सा जिला आता है। तो ऐसे में देखिए जो पटना मंडल है या पटना प्रभाग है उसमें पटना, नालंदा, भोजपुर, रोहतास, बक्सर और कैमूर, तो छः जिला पटना संभाग में आते हैं। और तिरहुत, तिरहुत में है पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, शिवहर, सीतामढ़ी, मुजफ्फरपुर और वैशाली, इसमें भी छः है। इसके बाद है मुंगेर, मुंगेर में है मुंगेर, लखीसराय, जमुई, शेखपुरा, खगड़िया, बेगूसराय, इसमें भी छः है। इसके बाद मगध, मगध में है गया, नवादा, औरंगाबाद, अरवल और जहानाबाद, इसमें पाँच हैं टोटल। तो मगध में, मगध मंडल में, मगध डिवीजन में पाँच हैं। इसके बाद अगर पूर्णिया की बात करें तो पूर्णिया में है अररिया, किशनगंज, पूर्णिया और कटिहार।
इसके बाद अगर सारण की बात करते हैं तो सारण में है गोपालगंज, सिवान, सारण, केवल तीन डिस्ट्रिक्ट। और दरभंगा में दरभंगा, मधुबनी और समस्तीपुर, ये तीन डिस्ट्रिक्ट है दरभंगा जिला में। इसके बाद अगर कोसी की बात करते हैं तो कोसी में है सहरसा, मधेपुरा और सुपौल। और अगर भागलपुर की बात करते हैं तो उसमें है भागलपुर और बांका। अब देखिए जो कुछ जिला बिहार में ऐसे हैं जिनका हेडक्वार्टर उस नाम से नहीं है, या आप कह सकते हैं सिटी का नाम अलग है जो डिस्ट्रिक्ट के नाम से जो है जहाँ हेडक्वार्टर है। तो ऐसे में अगर पूर्वी चंपारण को देखा जाए तो उसका हेडक्वार्टर मोतिहारी होगा और पश्चिमी चंपारण बेतिया। जो कैमूर है उसका है भभुआ, रोहतास का है सासाराम, भोजपुर का है आरा, सारण का है छपरा, नालंदा का है बिहार शरीफ और वैशाली का है हाजीपुर। इसके अलावा बिहार में जितने भी जिला आपको दिखेंगे वहाँ पे, जैसे दरभंगा की बात करेंगे तो दरभंगा का हेडक्वार्टर भी दरभंगा में है, मधुबनी का की बात करेंगे तो मधुबनी में है, समस्तीपुर की बात करेंगे तो समस्तीपुर में है। तो ये जो जिला मैंने आपको बताया उसके अलग हैं, मतलब वो नाम अलग हो जाएगा डिस्ट्रिक्ट के नाम से। इसके बाद देखिए जो बिहार में एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान है वो है वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान। देखिए वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान बिहार का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान है और ये पश्चिमी चंपारण जिला में है। तो पश्चिमी चंपारण जिला में है ये, और ये जो राष्ट्रीय उद्यान होने से पहले टाइगर रिजर्व भी था, तो अभी भी टाइगर रिजर्व है। जो इंडिया में टोटल 50 के अराउंड टाइगर रिजर्व्स हैं उसमें से एक वाल्मीकि टाइगर रिजर्व भी है। तो ये एक बाघ अभ्यारण्य भी है और वन्य जीव अभ्यारण्य भी है। इसके बाद इसका जो लोकेशन है वो आप ऐसा कह सकते हैं कि इंडिया नेपाल के बॉर्डर पे है और नेपाल का जो चितवन राष्ट्रीय उद्यान है वो लगा हुआ है वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान जो बिहार में है। इसके बाद इसका जो टोटल एरिया है वो है 899.38 स्क्वायर किलोमीटर। आप राउंड फिगर में याद रख सकते हैं कि 900 स्क्वायर किलोमीटर के आसपास इस उद्यान का एरिया है। इसके बाद अगर ये लिख भी दिया मैंने कि it is bordered by Nepal Chitwan national park और उत्तर प्रदेश, मतलब उत्तर प्रदेश की भी सीमा पे आप कह सकते हैं ट्राई जंक्शन है उत्तर प्रदेश, नेपाल और बिहार का। इसके बाद अगर बात करें कि इसमें कौन-कौन से जानवर आपको या एनिमल्स मिले मिलेंगे तो इसमें है Bengal tiger, Indian rhinoceros, black bear, Indian leopard, wild dog, wild buffalo. तो ये जो कुछ एनिमल्स हैं वो आपको इस उद्यान में मिलते हैं। इसके बाद यहाँ एक जनजाति रहती हैं जो कि थारू थारू जनजाति है, जो कि बहुत ही फेमस जनजाति है, तो वो आपको वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान में मिलेंगी। इसके बाद एक और चीज़ मैं आपको यहाँ पे बताऊँ कि ये जो गंडक नदी है, गंडक नदी को नारायणी नदी भी कहा जाता है और यहाँ पर जो है वो शालीमार शालिग्राम जो भगवान होते हैं उनका पत्थर इस नदी में, गंडक नदी में मिलता है। ये भी आपको वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान में दिखेगा। इसके बाद जो है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की अगर बात करें कि बिहार में कौन-कौन सा इंपॉर्टेंट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, तो बरेला झील, सलीम अली राष्ट्रीय उद्यान, ये बर्ड सेंचुरी है बेसिकली, पक्षी अभ्यारण्य है। 1997 में इसको पक्षी अभ्यारण्य के रूप में रखा गया था। भीम बांध, ये इस साल के सिक्सटी फिफ्थ में BPSC में पूछा गया था कि कहाँ पर है, तो ये भीम बांध जो है वो मुंगेर में है। 1976 में इसको इसका दर्जा दिया गया था। इसके बाद अगर बात करें Gautam Buddha wild life sanctuary की, तो Gautam Buddha wild life sanctuary जो है वो गया में है। और कंवर झील वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, कंवर झील जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, वन्यजीव अभ्यारण्य है, ये बेगूसराय में है। इसके बाद है कैमूर। कैमूर आपको डिस्ट्रिक्ट भी है, तो कैमूर बेसिकली बिल्कुल हो जाएगा कैमूर डिस्ट्रिक्ट में ही कैमूर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। और इसके बाद जो बिहार का सबसे बड़ा पक्षी अभ्यारण्य मैंने आपको पहले लेक्चर में बताया था कुशेश्वर स्थान, वो 1991 में उसको इसका दर्जा मिला था और ये दरभंगा जिला में स्थित है। इसके बाद नागी डैम, नागी डैम जो है वो जमुई में स्थित है। नागी डैम ये भी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, ये आपका जमुई जिला में स्थित है। इसके बाद Vikramshila Gangetic dolphin wild life sanctuary, देखिए गैंगेटिक डॉल्फिन जो है वो गंगा में आपको वाराणसी से लेकर पूरे बिहार वाले एरिया में मिलता है। तो ऐसे में विक्रमशिला, विक्रमशिला यूनिवर्सिटी भी है, तो विक्रमशिला जो भागलपुर में सुल्तानगंज से कहलगांव, ये भागलपुर का जो एरिया है पूरा स्ट्रेच गंगा के किनारे, ये आपका आ जाता है Vikramshila Gangetic dolphin wild life sanctuary के अंतर्गत। इसके बाद अगर बात करें पंत वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की, तो पल, पंत वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये नालंदा में है, ये राजगीर, इसको राजगीर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी कहा जाता है। और लास्ट है उदयपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये है वेस्ट चंपारण में, इसको मिला था 1978 में इस, इसका दर्जा। तो आपको केवल प्लेसेस ध्यान रखना है, क्योंकि सिंपल सा क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि उदयपुर वन्यजीव अभ्यारण्य बिहार के किस जिला में है, ठीक है, जैसे भीम बांध के लिए पूछा गया। तो ये आपको वन्यजीव अभ्यारण्य या टाइगर रिजर्व या राष्ट्रीय उद्यान, ये आपके Biharspecial में, आपको बिहार में जितने भी हैं वो ध्यान रखने हैं। तो ये Biharspecial का लेक्चर नंबर टू था। अगर आपको मेरा चैनल पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you so much.